Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 25 December 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। उसके पहले आप सभी लोगों को मैरी क्रिसमस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा first article olive ridley turtle के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? कॉन्टेक्स्ट ये है कि इनको जब मन में आता है तब ये न्यूज में आ जाते हैं और फिर हमें इन्हें डिस्कस करना होता है। अभी ये न्यूज में क्यों आए हैं? Because इनके संबंध में अभी हाल ही में एक प्रोजेक्ट को रिज्यूम किया गया है। क्या होगा इस प्रोजेक्ट में? इस प्रोजेक्ट में हम ऑलिव रिडले टर्टल के ऊपर एक मेटल का टैग लगा देंगे। भला इससे हमें क्या मजा मिलेगा? इससे होगा ये कि ये जहां भी ट्रेवल करेंगे हमें पता चल जाएगा कि कितनी दूर ट्रेवल करके आ रहे हैं। ये टैगिंग हम कहां करेंगे? जो ऋषिकुल्या रुकरी है, रुकरी एक ऐसी जगह होती है जहां पर कोई भी एनिमल या कोई भी जीव इकट्ठा होते हैं उड़ीसा के कोस्ट पे, वहीं पर ये टैगिंग की जाएगी। बात करते हैं ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में। चूंकि इनका कलर ऑलिव होता है इसीलिए इन्हें ऑलिव रिडले टर्टल कहा जाता है। ये काफी बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, लगभग दुनिया में हर जगह आपको मिल जाएंगे। पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन और इंडियन ओशन का जो वार्म वाटर वाला इलाका है वहीं पर ये अक्सर मिल जाते हैं। कार्निवोर्स होते हैं, मतलब मांसाहारी। ये जेलीफिश, श्रिम्प, स्नेल्स, क्रैब्स और फिशेस खाते हैं। गलत काम ये तब करते हैं जब ये फिश के अंडे भी खा जाते हैं। तो कुल मिला के कार्निवोर हैं, ये समझ लिया आपने। ये माइग्रेट करते हैं बहुत दूरी तक, इनका लगभग सारा जीवन समंदर में ही बीतता है। ये थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर माइग्रेट करके आते हैं मेटिंग के लिए और फीडिंग के लिए। साल में एक बार ये एक जगह पे इकट्ठा होते हैं और जब ये इकट्ठा होते हैं मास नेस्टिंग के लिए तो उसे कहा जाता है अरीबादा। ये अपने अरीबादा के लिए काफी फेमस है। इनकी यूनिक मास नेस्टिंग जिसे अरीबादा कहा जाता है, इसमें थाउजेंड्स ऑफ फीमेल्स इकट्ठा आती हैं और अंडे देती हैं। ये अरीबादा हमें कई सारी जगहों पे देखने को मिलता है। उड़ीसा का कोस्ट जो है वहां पर सबसे बड़ा इनका नेस्टिंग साइट यानी कि अरीबादा हमें मिल जाता है। इसके बाद मैक्सिको के कोस्ट पे और कोस्टा रिका के कोस्ट पे भी इनके अरीबादा देखने को मिलते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस इनका वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है और Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। इनको बचाने के लिए क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं? इंडियन कोस्ट गार्ड ने ऑपरेशन ओलिविया स्टार्ट किया। ये ऑपरेशन हर साल शुरू किया जाता है ताकि हम ऑलिव रिडले टर्टल को प्रोटेक्ट कर सकें। फर्दर India में इनकी एक्सीडेंटल किलिंग हो जाती है, मतलब मछुआरे इन्हें पकड़ना तो नहीं चाहते लेकिन ये जाल में फंस जाते हैं और वो उनके काम के भी नहीं होते तो ये मर जाते हैं। इनकी एक्सीडेंटल किलिंग ना हो इसीलिए उड़ीसा की सरकार ने ये मैंडेटरी कर दिया है कि जितने भी ट्रॉलर्स होंगे, जो बहुत बड़े-बड़े जाल होते हैं जिन्हें शिप से खींचा जाता है, उसमें एक टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस लगाई जाएगी, जिसे टेड आप कह सकते हो। वो ऐसे होती है, जाल के भीतर ऐसे एक पाथवे बना होता है और ऊपर से जाल एक जगह पे खुला होता है। मतलब अगर ट्रॉलर में ये ऑलिव रिडले टर्टल फंस भी जाए तो वो इस टेड यानी कि टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस का इस्तेमाल करके उसमें से बाहर निकल जाए। अगर मछलियों के निकलने के लिए भी एक फिश एक्सक्लूडर डिवाइस लगा दे तो मजा आ जाए, फिर तो ट्रॉलर में कुछ भी नहीं बचेगा ना, तब क्या फायदा मिलेगा ट्रॉलर में मछली पकड़ने जाने का। खैर, ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में ये बेसिक बातें थी। इनके टैगिंग के संबंध में कुछ बातें और करते हैं। इस टैगिंग को कोलैबोरेटली लॉन्च किया गया जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India के द्वारा। वहां पर उन्हें मदद मिली है उड़ीसा के फॉरेस्ट एंड Environment डिपार्टमेंट की। कौन सी नेस्टिंग साइट इसमें कवर होंगी? एक तो गहिरमाथा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट नेस्टिंग साइट या अरीबादा है इनका। मैप में देखिए, ये जो लोकेशन है ये है गहिरमाथा का, ठीक है। यहाँ पे olive ridley turtle nesting beach है। रेड कलर का जो पैच आपको दिख रहा है ये इनका नेस्टिंग साइट है। इसके अतिरिक्त ये हमें यहाँ पर देवी रिवर माउथ और ऋषिकुल्या, यहाँ पर भी इनके नेस्टिंग साइट हमें देखने को मिलते हैं। ये देखिए देवी रिवर आ रही है, ठीक है, यहाँ पर मैं पेन ले लेता हूँ। ये है देवी रिवर और यहाँ पर इनका नेस्टिंग साइट यहाँ पे है इसके माउथ पे, और ये है ऋषिकुल्या रिवर यहाँ पे जो आ रही है, जहां मैं स्पॉट कर रहा हूँ देखिए, तो यहाँ पर भी इनका नेस्टिंग साइट होता है। तो ये तीन नेस्टिंग साइट आपको यहाँ पे स्पॉट करके दिखाए गए हैं। पर्पज यही होता है कि कितनी दूरी ये ट्रेवल करके आ या जा रहे हैं, इससे पता चल जाएगा। जो टैग्स होते हैं उनमें एक यूनिक नंबर होता है और डिटेल्स होती हैं, जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन का नाम जिसने टैगिंग करी है, कंट्री का कोड और ईमेल एड्रेस। मान लीजिए किसी दूसरे देश के रिसर्चर को ये मिल जाए तो वहां से बता सकते हैं, वो उनकी लोकेशन मेल भी कर सकते हैं कि देखिए हमें ये यहाँ पे मिला है। मदद करते हैं रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन एक दूसरे की। फर्दर मेटल टैग होता है, नॉन कोरेसिव होता है तो खराब नहीं होता और ये उनकी बॉडी को हार्म भी नहीं करता, इस बात का ध्यान रखा जाता है। और बाद में जब ये वापस लौटते हैं तो उस टैग को निकाल भी दिया जाता है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India की बात करते हैं, इसे 1916 में एस्टैब्लिश किया गया था। Ministry of Environment Forest and Climate Change का एक सबऑर्डिनेट ऑर्गेनाइजेशन है, हेडक्वार्टर्ड है कोलकाता में और इसके 16 रीजनल स्टेशंस भी हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ईएसजी फंड्स के बारे में है। वैसे तो ईएसजी फंड्स के बारे में बहुत सारी बातें हमें डिस्कस करनी है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि ईएसजी फंड का जो एसेट साइज है वो पिछले कुछ सालों में बहुत तेजी से बढ़ा है, लगभग 5 गुना बढ़ चुका है और अब इसका टोटल वैल्यूएशन 12,300 करोड़ हो चुका है। ईएसजी फंड के बारे में बहुत सारा बवाल हमें डिस्कस करना है, उसके पहले आसान भाषा में बताता हूं। जब आपके पास पैसे एक्सेस होंगे तो आप इन्वेस्ट करना चाहेंगे। कहां इन्वेस्ट करना चाहेंगे? जहां से आपको ज्यादा रिटर्न मिले, ज्यादा फायदा मिले। लेकिन सिर्फ इस बात को ध्यान में रखना कि आप पैसा वहां लगाएं जहां से आपको ज्यादा फायदा मिले, ये गलत होगा। आपको कुछ और बातों का ध्यान रखना होगा जब भी आप कहीं पैसा लगा रहे हो, जैसे कि जिस कंपनी में आप पैसा लगा रहे हैं वो Environment को एक्सेसिवली हार्म तो नहीं करता, दूसरा, कहीं वो समाज के लिए कुछ ऐसा तो नहीं करता जो नुकसानदेह है, या तीसरा, कहीं वो अपने एम्प्लॉयज को एक्सप्लॉइट तो नहीं करता। अगर कोई कंपनी ऐसे काम करती है तो आप उस कंपनी में अपना पैसा नहीं लगाते हैं। फर्दर, अगर आपको यह पता चले कि कोई कंपनी है जो Environment का बड़ा ख्याल रखती है, समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को निभाती है और अपने एम्प्लॉयज का भी ख्याल रखती है, उनका एक्सप्लॉयटेशन नहीं करती, ऐसी कंपनी में आपको पैसे ज्यादा लगाने चाहिए। म्यूचुअल फंड, जब आप वहां पे अपना पैसा देते हैं तो म्यूचुअल फंड वाले आपके पैसे को ऐसी कंपनीज में लगाते हैं जहां से उन्हें ज्यादा रिटर्न मिले। वैसे ही एक और फंड है जिसे कहा जाता है ईएसजी फंड। इसमें ई का मतलब है इन्वायरमेंटली, इन्वायरमेंटल एम्पैथी, एस से मतलब है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी और जी का मतलब है कॉर्पोरेट Governance. जो ईएसजी में फंड में आप पैसा डालेंगे वो आपका पैसा ऐसी जगहों पे तो लगाएंगे जहां पर फायदा मिलता हो, लेकिन उनकी प्रायोरिटी इस बात पर होगी, उस कंपनी पर होगी जो Environment को कम नुकसान पहुंचाती हो, समाज के प्रति जिम्मेदारी को निभाती हो और उनका कॉर्पोरेट Governance अच्छा हो। उसके बाद वो इस बात का ध्यान रखेंगे कि वो कंपनी प्रॉफिट मेकिंग भी हो। अगर सभी लोग ऐसी कंपनीज में पैसा लगाना स्टार्ट कर देंगे तो ये कंपनीज बाध्य हो जाएंगी कि वो अपनी प्रैक्टिसेस को अच्छा बनाएं ताकि उन्हें ज्यादा इन्वेस्टमेंट मिले। तो आपको समझ में आ गया कि ESG kind of mutual fund है, जहां पर केवल इस बात को ध्यान में रख के पैसे नहीं लगाए जाते कि फायदा मिलेगा कि नहीं, बल्कि इन सब बातों को भी ध्यान में रखकर पैसे इन्वेस्ट किए जाते हैं। देखिए, जब भी इन्वेस्टमेंट के लिए स्टॉक सेलेक्ट किए जाते हैं तो ईएसजी फंड ऐसी कंपनीज को शॉर्टलिस्ट करता है जो एनवायरमेंटली बढ़िया हो, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाती हो, उनका कॉर्पोरेट Governance अच्छा हो, मतलब उनकी प्रैक्टिसेस Environment फ्रेंडली हो, वो अपने बिजनेस में एथिकल हो और उनके एम्प्लॉइज का एक्सप्लॉयटेशन ना हो, एम्प्लॉय फ्रेंडली उनका रिकॉर्ड हो। ये जो फंड है इसे रेगुलेट किया जाएगा सेबी के द्वारा, securities and exchange board of India के द्वारा। सिग्निफिकेंस वही है कि अगर सभी लोग ऐसे फंड में पैसे डालेंगे तो कंपनीज का बिहेवियर बदलेगा, Environment को भी कम नुकसान होगा, Society को भी, और वहां के एम्प्लॉइज भी खुश रहेंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टोकनाइजेशन के बारे में है। अभी हाल ही में आरबीआई ने टोकनाइजेशन की टाइमलाइन क्रेडिट और debit card data storage norms में इंप्लीमेंट करने को लेकर थोड़ा और टाइम दे दिया है। छह महीने का एक्सटेंशन दिया गया है कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन के लिए। अब ये टाइम लिमिट 30 जून 2022 तक की है। टोकनाइजेशन ये भला है क्या? हजार बवाल इसमें मुझे आपको बताने हैं, लेकिन सबसे पहले एक लाइन में आसान भाषा में बताता हूं। जब भी आप कहीं पर पेमेंट करके कोई चीज परचेज करते हैं, सपोज करिए अमेजॉन या फ्लिपकार्ट, तो जब आप अपनी पेमेंट डिटेल वहां पे उनके पोर्टल पे डालते हैं तो वो आपका डेटा सेव कर लेते हैं या स्टोर कर लेते हैं। अगर अमेजॉन या फिर फ्लिपकार्ट उन्हीं उन्हीं का डेटा हैक कर लिया जाए तो बहुत सारे लोगों का डेटा लीक हो जाएगा और उसके बाद उस डेटा का मिसयूज किया जा सकता है। अच्छा तो ये हो कि हम उन्हें अपना डेटा दें ही ना, बल्कि उस डेटा की जगह हम उन्हें दें एक टोकन, एक ऐसा टोकन जो हर बार नया जनरेट होता हो। तो जब हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करेंगे तो इन वेबसाइट्स के पास हमारे कार्ड डिटेल्स नहीं होंगे, फर्दर उनके पास एक वन टाइम टोकन होगा, जिससे अगर फर्दर कोई भी डेटा को एक्सेस करने की कोशिश करे इवन फ्रॉम अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और एनी अदर वेब पोर्टल, तो उन्हें लोगों का डेटा मिलेगा ही नहीं। इससे आपका ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ज्यादा सेफ हो जाएगा। आरबीआई लगातार कोशिश कर रही है कि India में जो भी ऑनलाइन मोड के पेमेंट्स हो रहे हैं उनमें टोकनाइजेशन का इस्तेमाल किया जाए। इस बारे में बातचीत 2019 की शुरुआत में ही शुरू हो गई थी और इसको लाने की बात कह दी गई थी। अभी लगातार चूंकि इसमें पूरा बैकएंड में जो सिस्टम है उसमें काफी बदलाव करना पड़ेगा टोकनाइजेशन के लिए, तो लगातार टाइम एक्सटेंड किया जा रहा है ताकि जो भी यहाँ पे क्रेडिट या debit card data storage system या सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली एंटिटीज हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, वो पर्याप्त बदलाव करके ये टोकनाइजेशन का सिस्टम शुरू कर दें। तो एक लाइन में आपको बात समझ में आ गई, हम ऑनलाइन पेमेंट करते वक्त अपना डेटा नहीं देंगे बल्कि देंगे एक टोकन ताकि हमारी इंफॉर्मेशन सेफ रहे। यही है टोकनाइजेशन। अब आइए बवाल डिस्कस करते हैं। टोकनाइजेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम अपनी एक्चुअल कार्ड डिटेल्स किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को नहीं देते पेमेंट करते वक्त, रादर एक अल्टरनेट कोड देते हैं और उस कोड को कहा जाता है टोकन। यही मतलब है टोकनाइजेशन का। सेंसिटिव कस्टमर डेटा जैसे कि card number, CVV, card verification value जो कार्ड के पीछे लिखा होता है, 3 डिजिट का होता है, उसे हम एल्गोरिथमिकली जनरेटेड या एनक्रिप्टेड टोकन में कन्वर्ट कर देंगे और ये हम इस्तेमाल करेंगे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते वक्त। ट्रांजैक्शन कैसे होता है? जब भी हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो इसमें 4 से 5 प्लेयर्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि merchant, payment aggregator, issuing bank और कार्ड नेटवर्क। जैसे आपने ट्रांजैक्शन किया किसी एक मर्चेंट प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके, लाइक फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, वहां पर आप अपनी जो डिटेल्स हैं वो फिल करते हैं। वो आपसे पेमेंट रिसीव करने के लिए किसी पेमेंट एग्रीगेटर का इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप ONLYIAS के कोर्सेज भी परचेज करते हैं तो आपको जो रिसीट मिलती है वो इंस्टामोजो की मिलती है या फिर रेजर पे की मिलती है। ये पेमेंट एग्रीगेटर्स हैं जो पेमेंट को फैसिलिटेट करते हैं दो लोगों के बीच में। जैसे OnlyIAS, रेजर पे, पे यू या फिर इंस्टामोजो का इस्तेमाल कर रहा है, वैसे सभी मर्चेंट प्लेटफॉर्म किसी न किसी पेमेंट एग्रीगेटर का यूज करते हैं। तो जब भी आप कोई डिटेल देते हैं मर्चेंट प्लेटफॉर्म के पास तो वो डेटा पेमेंट एग्रीगेटर के पास जाता है, लाइक पे यू, रेजर पे या फिर इंस्टामोजो। जो पीए है यानी कि पेमेंट एग्रीगेटर, ये बाद में आपकी डिटेल्स को इशूइंग बैंक के पास भेज देते हैं या कार्ड नेटवर्क के पास, जैसे कि वीजा या मास्टर कार्ड। और उसके बाद आपकी मोबाइल पर एक आता है ओटीपी, वन टाइम पासवर्ड। जैसे ही आप वन टाइम पासवर्ड डालते हैं आपका ट्रांजैक्शन हो जाता है। और बैक एंड में जो आपकी ट्रांजैक्शन की डिटेल्स हैं वो उस मर्चेंट प्लेटफॉर्म के पास सेव हो जाती हैं, स्टोर हो जाती हैं, जिसे कहा जाता है कार्ड ऑन फाइल यानी कि सीओएफ। यही है खतरे की घंटी, कार्ड ऑन फाइल, जो उनके पास स्टोर होता है। इसे अगर कोई भी हैकर एक्सेस कर ले तो आपकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन उसके पास पहुंच जाएगी। Card on file, COF transaction, ये कार्ड होल्डर्स का डिटेल होता है जो कि किसी भी मर्चेंट के पास पहुंच जाता है वाइल मेकिंग ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस।
कार्ड होल्डर्स को इससे मदद ये मिलती है कि उसे वापस से जब वो पेमेंट करने जाता है तो सहूलियत हो जाती है, कुछ स्टेप्स शॉर्टन हो जाते हैं। लेकिन खतरा तो है, इसीलिए नई गाइडलाइंस लाई गई हैं ताकि हम फ्रॉड से बच सकें और इसे ही टोकनाइजेशन कहा गया है। अब हम जो मर्चेंट है या मर्चेंट प्लेटफॉर्म है उसे सीओएफ देंगे ही नहीं, रैदर उसकी जगह पर जब भी हम अपनी कार्ड की एक बेसिक डिटेल उन्हें देंगे, हमारे मोबाइल पर एक end to end encrypted code आ जाएगा, जिसमें मान लीजिए कुछ नंबर्स होंगे, कुछ डिजिट्स होंगे, कोई हैश या डॉलर वगैरह कुछ हो सकता है, और वो फर्दर हम वहां पे मर्चेंट प्लेटफॉर्म पे डाल देंगे, उसी से हमारी पेमेंट हो जाएगी। तो वहां पे अब किसी भी प्रकार का कोई भी, यहां पर जो हम बात कर रहे थे कार्ड ऑन फाइल, वो जनरेट होगा ही नहीं और हमारी पेमेंट सेफ रहेगी, हमारी डिटेल सेफ रहेंगी। उम्मीद करते हैं टोकनाइजेशन आपने समझा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल तबलीगी जमात के बारे में है। तबलीगी जमात न्यूज में आया है जब किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया ने इन्हें बैन कर दिया है और कहा कि ये one of the gates of terrorism है। किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया का स्टेटमेंट है वहां के ऑफिशियल्स का कि ये टेरर आउटफिट्स के प्रति सिंपैथी रखते हैं। ये बातें कही गई हैं सऊदी अरेबिया की ओर से वाइल बैनिंग तबलीगी जमात। यद्यपि उसके बाद पाकिस्तान ने एक रेजोल्यूशन पास करके तबलीगी जमात को बैक किया है, ये कहते हुए कि ये गॉड के मैसेजेस को या अल्लाह के मैसेजेस को प्रीच करते हैं और इनका किसी टेरर आउटफिट से कोई भी लेना देना नहीं है। तो खैर, ये माना जा रहा है कि जो रेजोल्यूशन पाकिस्तान में पास किया गया है वो सऊदी अरेबिया के इस स्टैंड का या फिर जो उन्होंने ये कदम उठाया है उसका एक रिटेलिएशन है या एक जवाब है। खैर, इसी रेफरेंस में तबलीगी जमात न्यूज में है। आइए देखते हैं तबलीगी जमात के बारे में कुछ बेसिक बातें। तबलीगी जमात, इसका मतलब होता है society for spreading the faith, जो फेथ को स्प्रेड करते हैं। ये कंजर्वेटिव मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है या सुन्नी इस्लामिक मिशनरी मूवमेंट है जो इस्लाम के फंडामेंटल्स को लोगों तक पहुंचाते हैं। इनका मेन काम इस्लाम के बेसिक फंडामेंटल्स को रिवाइव करना होता है, जिसमें ये जो भी ऑर्डिनरी मुस्लिम्स होते हैं उन तक पहुंचते हैं, उन्हें रिचुअल्स समझाते हैं, ड्रेस या उनका पर्सनल बिहेवियर इस्लाम के अकॉर्डिंग कैसा होना चाहिए उसे सिखाने की कोशिश करते हैं। फर्दर इनके सिग्निफिकेंट बेस आपको मिलेंगे Bangladesh, Pakistan, United States, Britain, Indonesia, Malaysia और सिंगापुर में। मतलब इन जगहों पर तबलीगी जमात काफी ज्यादा प्रभावी है। तबलीगी जमात की शुरुआत कैसे होती है? तबलीगी जमात को लॉन्च किया जाता है, एक बहुत ही प्रोमिनेंट इस्लामिक स्कॉलर हुआ करते थे मौलाना मोहम्मद इलियास खानदाला, अगर मैं ये नाम सही प्रोनाउंशिएट कर रहा हूं तो। 1926 में हरियाणा के मेवात से उन्होंने इस पूरे मूवमेंट को स्टार्ट किया। इसका ओरिजिन देवबंदी मूवमेंट में मिलता है। देवबंदी वर्जन जो है हनाफी स्कूल ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस का, वहीं से ये ओरिजिनेट होता है। मौलाना इलियास जी कई सारे यंग मेन को ट्रेन करते हैं जो देवबंदी जो सेक्ट है उससे बिलोंग करते थे सहारनपुर में, और फिर वो उन्हें मेवात भेज देते हैं। वही लोग जाकर वहां पर तबलीगी जमात को स्टैब्लिश करते हैं और मदरसा और मॉस्क के नेटवर्क स्टार्ट किए जाते हैं।
देवबंद मूवमेंट के बारे में बात करते हैं। देवबंद मूवमेंट एक रिवाइवलिस्ट मूवमेंट हुआ करता था, जिसमें इस्लाम के बेसिक फंडामेंटल्स को रिवाइव करने की बात की जाती थी। इसे स्टार्ट किया गया था 1867 में मौलाना कासिम ननौतवी के द्वारा, और राशिद अहमद गंगोही जी भी इसका हिस्सा थे। इनका काम यह था कि कुरान और हदीस की जो प्योर टीचिंग्स हैं उन्हें प्रोपेगेट किया जाए और जो इंप्योरिटीज इस्लाम में आ गई हैं उन्हें बाहर किया जाए। ये फॉरेन रूलर्स के अगेंस्ट में जिहाद की स्पिरिट को भी अलाइव रखना चाहते थे। बात करते हैं अलीगढ़ मूवमेंट की। देवबंद मूवमेंट के अपोजिट अलीगढ़ मूवमेंट एक रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट था, जिसमें वो सुधार की बात करते थे जो वर्तमान में स्थिति है उसमें। इसे फाउंड किया गया था सर सैयद अहमद खान जी के द्वारा। ये एक रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट था जिसमें सोशल, पॉलिटिकल और एजुकेशनल रिफॉर्म की बात की जा रही थी within Muslim community. Sir Syed Ahmad Khan ji के द्वारा ही मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो बाद में बन गई, उसे 1875 में फाउंड किया गया। इनका एक बहुत ही फेमस जर्नल हुआ करता था, तहदीब उल अखलाक। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अभ्यास के बारे में है। डीआरडीओ ने अभी हाल ही में सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है अभ्यास को, जो कि इंडिजिनियसली डेवलप किया गया है। इसे टेस्ट फायर किया गया इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज से, जो कि उड़ीसा की कोस्ट पर है। अभ्यास ये एक high speed extend expendable aerial target system है, हीट सिस्टम है, जिसके माध्यम से हम किसी भी एरियल टारगेट को यानी कि हवा में आ रहे किसी भी ऑब्जेक्ट को हिट कर सकते हैं। इसे ऑटोनॉमस फ्लाइंग के लिए तैयार किया गया है, जो ऑटो पायलट मोड में फ्लाई कर सकता है। इसे डेवलप किया गया है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट स्टैब्लिशमेंट के द्वारा, जो कि बेंगलुरु बेस्ड लैब है डीआरडीओ की, ठीक है। फर्दर इसमें एक फ्लाइट कंट्रोल कंप्यूटर भी है जो प्री डेजिग्नेटेड पाथ में जाने में इसमें मदद करता है और इसे ऑटोनॉमस बनाए रखता है। इसमें दो बूस्टर्स हैं जो इसे इनिशियल एक्सेलरेशन देते हैं उड़ने के लिए, लॉन्च होने के लिए। फर्दर इसमें एक टर्बोजेट इंजन भी है जो इसे एक हाई सबसोनिक स्पीड दिए रहता है लंबे समय तक। ये सारी बातें अभ्यास के बारे में रिविजन करते हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India 1972 में स्टैब्लिश किया गया, हेडक्वार्टर्ड है न्यू दिल्ली में। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India है उसे 1916 में फाउंड किया गया था और ये हेडक्वार्टर्ड है कोलकाता में, जबकि हमारे स्टेटमेंट में बताया गया है कि हेडक्वार्टर्ड है न्यू दिल्ली में, तो ये गलत हो जाता है। हमारा नेक्स्ट स्टेटमेंट है ईएसजी फंड, इसे सेबी रेगुलेट करता है, that's true. Olive ridley turtle केवल इंडियन ओशन के वार्म वाटर में मिलता है, गलत है, ये इंडियन पैसिफिक और अटलांटिक सभी वार्म वाटर्स में मिल जाएगा। Tablighi Jamaat Sunni Islamic missionary movement है, दैट्स ट्रू. अभ्यास इसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो डीआरडीओ का है उसने डेवलप किया है, ये गलत है, इसे डेवलप किया गया है, यहां पर अभी हम डिस्कस कर रहे थे एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टैब्लिशमेंट एडीई के द्वारा। उम्मीद करते हैं ये सेशन आपको समझ में आया होगा। सेशन की पीडीएफ आपको ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे मिल जाएगी। ONLYIAS नथिंग एल्स सर्च करिएगा, एक लाख तीस हजार से के आसपास आपको सब्सक्राइबर दिखेंगे, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ डाउनलोड करिएगा और रिवीजन करिएगा। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।